आज मैं आपको Aadhar card se paise kaise nikale जाते हैं उसकी पूरी कंप्लीट जानकारी आपको इस वीडियो के अंदर देने वाला हूं। इस वीडियो के अंदर हम लोग Aadhar card se paise निकालना तो सीखेंगे ही, साथ में मैं आप सभी लोगों को ये भी बताऊंगा कि Aadhar card se paise निकालने के लिए हमें कौन-कौन सी एप्लीकेशन को डाउनलोड करना होता है और कौन-कौन सी चीज़ों की हमें ज़रूरत होती है Aadhar card se paise निकालने की। साथ में मैं आपको ये भी बताऊंगा कि जब आप किसी कस्टमर का या फिर किसी का भी Aadhar card se paise निकालते हो तो उस कस्टमर को आपको पैसे कैसे देने होते हैं और वो कस्टमर का पैसा आपके खाते में कैसे आता है। पिछले मैं कई सालों से Aadhar card से लोगों के पैसे निकालता हूँ और उन्हें सर्विस देता हूँ। इसके बदले मैं घर बैठे ही काफ़ी अच्छे खासे पैसे भी कमा लेता हूं। तो अगर आप भी जो है Aadhar card se paise निकाल करके घर बैठे ही महीने के अच्छे खासे पैसे कमाना चाहते हैं तो ये ऑप्शन आपके लिए बहुत ही अच्छा है। तो अगर आपको भी Aadhar card se paise kaise nikale जाते हैं इसके बारे में पूरी कंप्लीट जानकारी चाहिए तो आप इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए। इस वीडियो के अंदर मैं आपको पूरा कंप्लीट जानकारी देने वाला हूं। सबसे पहले हम लोग बात करेंगे कि Aadhar card se paise निकालने के लिए हमें किन-किन चीज़ों की ज़रूरत होती है। तो मैं आपको बता दूं कि Aadhar card se paise निकालने के लिए आपके पास सबसे पहले तो एक स्मार्टफोन होना चाहिए। कोई भी स्मार्टफोन हो चलेगा, बस आपके पास जो है एक स्मार्टफोन होना चाहिए। स्मार्टफोन के साथ-साथ आपके पास जो है एक इस तरीके से फिंगरप्रिंट डिवाइस भी होना चाहिए। ये जो है मंत्रा का डिवाइस है, आप चाहो तो मोर्फो का भी खरीद सकते हो या फिर और भी जो है मार्केट में ढेर सारे फिंगरप्रिंट डिवाइस मिलते हैं, आप उसमें से कोई भी खरीद सकते हो। लेकिन मैं आपको बताऊं कि सबसे अच्छा डिवाइस कौन सा होता है, तो मैं पिछले कई साल से मंत्रा का ही डिवाइस यूज़ कर रहा हूं। ये बहुत ही अच्छा है और ये आपको सस्ता भी मिल जाता है। अगर आप इसको ख़रीदना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको इसका लिंक भी मिल जाएगा, या फिर आप अपने लोकल मार्केट से अगर ख़रीदते हो तो ये आपको और भी सस्ता पड़ता है। तो इसके बाद जो है आपके पास एक इस तरीके से ओटीजी कनेक्शन के लिए एक इस तरीके से ओटीजी ले लेना है। ये ओटीजी मार्केट में आसानी से 20 से 30 रुपए में इजीली अवेलेबल हो जाती है। इस तरीके से आपको एक ओटीजी ले लेना है। अगर आप जो है मंत्रा का ये डिवाइस खरीदोगे तो इसके साथ आपको ये ओटीजी बिल्कुल फ्री में मिलती है। आपके पास अगर ये ओटीजी नहीं है तो आप इस तरीके से एक ओटीजी ले सकते हो और इस ओटीजी को इसके अंदर आपको जो है कनेक्ट करना होता है कुछ इस तरीके से। ये कनेक्ट हो जाने के बाद आपको जो है ये ओटीजी अपने मोबाइल फ़ोन में जो है कनेक्ट करना होता है। तो चलिए ये भी मैं कनेक्ट करके आपको दिखाता हूँ। तो देखिए इस तरीके से हम लोग जो है यहाँ पर कनेक्ट कर लेंगे। अब जो है हमारा ओटीजी मोबाइल के साथ कनेक्ट हो जाएगा।
ओटीजी खरीदते वक्त आपको ये ध्यान देना है कि आपके मोबाइल में जो भी सपोर्ट करता है वही ख़रीदें। जैसे कि कुछ लोगों में टाइप सी सपोर्ट करता है और कुछ लोगों में नॉर्मल।
इसी तरीके से अगर आपके पास ऐसा ओटीजी है तो ये बहुत ही अच्छा है। इसके लिए आपको जो है सिर्फ इसके अंदर इस तरीके से अटैच कर देना होता है, ये फिर कभी हिलता नहीं है। साथ में जो है आप इसके अंदर अगर इसको इस तरीके से अटैच कर दोगे तो आप इसको घुमा भी फिरा सकते हो, उतना ज़्यादा दिक्कत नहीं होती है। तो अगर आपके पास ऐसा ओटीजी है तो और भी अच्छी बात है। तो ये रहे उन चीज़ों के बारे में जानकारी जो कि आपको Aadhar card se paise निकालते वक्त इन सभी की ज़रूरत पड़ती है। इसके बाद बात करते हैं कि Aadhar card se paise निकालने के लिए आपको अपने फ़ोन में कौन-कौन सी एप्लीकेशन को डाउनलोड करना होता है। तो सबसे पहले आपको जो है यहाँ पर क्लिक करना है, प्ले स्टोर में आना है। प्ले स्टोर में आने के बाद आपको जो है मित्रा फिनो करके एक एप्लीकेशन आता है। इसी एप्लीकेशन को जो है आपको अपने फ़ोन में डाउनलोड कर लेना है। मैं जो है इस वीडियो के अंदर आपको फिनो से पैसे निकालना सिखाने वाला हूँ।
अगर आप फिनो मित्रा से पैसे निकालते हैं तो आपकी अच्छी कमाई होती है, क्योंकि इसमें कमीशन काफ़ी अच्छा खासा मिलता है।
इसके बाद जो है आपको मंत्रा की आरडी सर्विस को डाउनलोड करना होगा। तो आपको प्ले स्टोर में आना है और लिखना है मंत्रा आरडी सर्विस। इस तरीके से मंत्रा आरडी सर्विस की ये एप्लीकेशन आ जाती है। इसको भी जो है आपको अपने फ़ोन में डाउनलोड करके इंस्टॉल कर लेना है। इसके बाद आपको दोबारा से जो है प्ले स्टोर ओपन करना है और दोबारा से यहाँ पर आना है और यहाँ पर अब आपको जो है मंत्रा मैनेजमेंट करके एक एप्लीकेशन आती है। इसको भी जो है आपको अपने फ़ोन में डाउनलोड करके इंस्टॉल कर लेना है। लेकिन आप में से कुछ लोग ऐसे भी हैं जो कि मंत्रा का डिवाइस इस्तेमाल नहीं करना चाहते हैं, वो लोग मोर्फो का डिवाइस इस्तेमाल करना चाहते हैं। तो उनके लिए मैं बता दूं कि प्ले स्टोर पर आकर के आप सभी को जो है यहाँ पर मोर्फो टाइप करना है। Morpho Morpho S C L R D service, इसको आपको जो है अपने फ़ोन में इंस्टॉल कर लेना है। बस यही एक एप्लीकेशन मोर्फो के लिए आपको इंस्टॉल कर लेनी है। ये तीनों एप्लीकेशन को डाउनलोड करने के बाद सबसे पहले तो आपको जो है यहाँ पर मंत्रा आर डी सर्विस को अपने फ़ोन में जो है ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद ये जो आपका डिवाइस है ये वाला, इसको इसके साथ कनेक्ट करना है। तो चलिए हम यहाँ पर सबसे पहले इसको कनेक्ट करते हैं। इसके बाद जो है यहाँ पर रख करके इसको जो है केबल को इसके साथ अटैच कर देते हैं कुछ इस तरीके से। कनेक्ट होने के बाद देखिए यहाँ पर जो है मैसेज आ जाएगा कुछ इस तरीके से। अब आपको जो है इस पर क्लिक कर देना है और इसको ओके कर देना है। अब देखिए यहाँ पर जो है लिखा हुआ आ जाएगा डिवाइस कनेक्टेड सक्सेसफुल। अब आपको जो है कैप्चर टेस्ट पे क्लिक करना है। जैसे ही आप कैप्चर टेस्ट पे क्लिक करोगे थोड़ा देर प्रोसेसिंग चलता है, फिर से आपको थोड़ा देर वेट करना है, फिर से आपको जो है कैप्चर टेस्ट पर क्लिक कर देना है। अब जो है डिवाइस इज़ रेडी लिख करके आ जाएगा। फिर से आपको जो है कैप्चर टेस्ट पे क्लिक करना है। तो देखोगे यहाँ पर मंत्रा की जो डिवाइस हमारी है इसके अंदर जो है लाइट जलने लगी है। इसके बाद अंगूठा लगा करके इस तरीके से देख लेना है कि आपका जो है फिंगर सही तरीके से कैप्चर हो रहा है कि नहीं। इसके बाद इस तरीके से टेस्ट करने के बाद अब आपको जो है पूरा बैक चले आना है, पूरा बाहर। अब आपको क्या करना है कि अपने फ़ोन में मित्रा एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। तो देखिए ये रही मित्रा एप्लीकेशन, हम जो है फिनो मित्रा को ओपन करेंगे।
इसके बाद ये थोड़ा सा लोड लेती है, जो भी यहाँ पर अलाउ मांगता है सारी चीज़ों को आपको अलाउ कर देना है। अब आपको यहाँ पर यूज़र नेम डाल करके कंटिन्यू बटन पर क्लिक करना है। यूज़र नेम आपको कैसे मिलेगा ये वीडियो में मैंने आगे बताया है, तो आप इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए। यहाँ पर चलिए मैं अपना यूज़र नेम डाल करके कंटिन्यू पर क्लिक करता हूँ। जैसे ही आप जो है यूज़र नेम डाल करके कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे तो इसके बाद आपको यहाँ पर एक पासवर्ड डालना होगा। तो जो भी आपका यूज़र नेम के साथ पासवर्ड मिला है आपको वो पासवर्ड इसके अंदर डालना है और इसके बाद लॉगिन पर क्लिक करना है। अगर आपके पास यूज़र नेम और पासवर्ड नहीं है और आप फिनो मित्रा का यूज़र नेम और पासवर्ड बनाना चाहते हैं तो इस वीडियो में मैंने आपको आगे बताया है कि कैसे आप फिनो मित्रा का यूज़र नेम और पासवर्ड बना सकते हैं। तो चलिए यहाँ पर मैं पासवर्ड डाल करके लॉगिन पर क्लिक करता हूँ। पासवर्ड डालने के बाद हम यहाँ पर लॉगिन पर क्लिक करेंगे। इसके बाद ये थोड़ा सा प्रोसेसिंग होगी, तब तक जो है आपको वेट करना है। इसके बाद आपके सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस दिखाई देता है, यानी आप फिनो मित्रा एप्लीकेशन में पूरी तरीके से लॉगिन हो चुके हो। यहाँ पर आपको थोड़ा सा बैक करना है और यहाँ पर आपको सारी सर्विसेज मिल जाती हैं। अब यहाँ पर Aadhar card se paise nikale के लिए आपको जो है नीचे एक ऑप्शन दिखाई देगा ए ई पी एस, आपको जो है इसी ऑप्शन पर क्लिक करना है। ये ऑप्शन आपको क्विक लिंक्स वाले सेक्शन में मिल जाता है। यहाँ पर ए ई पी एस लिखा होगा, आपको जो है इस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे फिर से थोड़ा सा लोडिंग लेता है, तब तक आपको वेट करना है। इसके बाद यहाँ पर आपको जो है ए ई पी एस मेनू दिखाई देते हैं, जिसमें जो है सबसे पहला ऑप्शन है कैश विड्रॉल। अगर आप Aadhar card se paise निकालना चाहते हैं तो आपको पहला ऑप्शन पर क्लिक करना है। दूसरा ऑप्शन है A P S mini statement. अगर आप Aadhar card से स्टेटमेंट देखना चाहते हैं कि आपके खाते में कब कब पैसे आए हैं और कब कब पैसे निकाले गए हैं तो आप A P S mini statement पर क्लिक करेंगे। लेकिन अगर आप जो है सिर्फ और सिर्फ बैलेंस जानना चाहते हैं, यानी खाते का बैलेंस ग्राहक को बताना चाहते हैं, तो आपको A P S balance inquiry पर क्लिक करना होगा। यहाँ पर और भी चीज़ें दी गई हैं, आप सभी का यूज़ कर सकते हो। लेकिन आज हम लोग जो है A P S cash withdrawal के बारे में बात करेंगे, यानी Aadhar card se paise kaise nikale जाते हैं इसके ऊपर बात करेंगे। तो Aadhar card se paise निकालने के लिए आपको सबसे पहला वाला option A P S cash withdrawal जो लिखा हुआ है इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही इस तरीके से इंटरफेस दिखाई देगा। ध्यान आपको ये देना है कि ये जो आपने मंत्रा आरडी सर्विस को इसके अंदर अटैच किया है, इसको आपको इस तरीके से अटैच कर लेना है। अब आपको क्या करना है, यहाँ पर इसको जो है टिक कर देना है इस तरीके से और इसको जो है ओके कर देना है। अब आपको जो है सबसे पहले ऊपर जो है बैंक नेम में क्लिक करना है। जिस भी बैंक से आप पैसा निकालना चाहते हैं सबसे पहले उस बैंक का नाम ऊपर आपको भरना है। अपने भारत में जितने भी बैंक हैं सभी का नाम यहाँ पर लिस्ट में है, बस आपको सर्च करना है। जैसे कि अगर आप स्टेट बैंक से निकालना चाहते हैं तो आपको स्टेट लिखना है। तो यहाँ पर देखिए स्टेट बैंक आ गया है, आप इसको सेलेक्ट कर लीजिए।
इसके बाद जो है आधार नंबर डाल दीजिए यहाँ पर। लेकिन अगर आप जो है यूनियन बैंक से निकालना चाहते हैं तो इसको डिलीट करिए और यहाँ पर जो है यूनियन बैंक टाइप करिए। यहाँ पर देखिए यूनियन बैंक आ गया है, आप इसको सेलेक्ट कर लीजिए। इसी तरीके से जिस भी बैंक में ग्राहक का खाता है सबसे पहले आप वो बैंक यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद थोड़ा सा नीचे आने के बाद यहाँ पर जो है ग्राहक का आधार नंबर डालेंगे, यानी जिस भी आधार कार्ड से आप पैसे निकालना चाहते हैं उसको जो है यहाँ पर डालना होगा। तो चलिए हम लोग आधार कार्ड भी यहाँ पर भर देते हैं। आधार कार्ड नंबर डालने के बाद अब आपको जो है नीचे आना है और नीचे यहाँ पर अमाउंट भरना है। यहाँ पर आपको ध्यान देना है कि कम से कम आपको सौ रुपये ज़रूर निकालने हैं, सौ रुपये से नीचे नहीं निकलेगा और ज़्यादा से ज़्यादा आप यहाँ पर दस हज़ार रुपये निकाल सकते हैं। जैसे कि अगर मुझे जो है पंद्रह हज़ार मैं यहाँ पर भर देता हूँ, देखिए पंद्रह हज़ार भर दिया है और अगर मैं नेक्स्ट पे क्लिक करूँगा तो यहाँ पर एरर बता देगा, यानी आप जो है यहाँ पर देखिए साफ-साफ बताया गया है कि सौ रुपये से लेकर के दस हज़ार तक आप सिर्फ निकाल सकते हैं। तो यहाँ पर आपको ये ध्यान देना है कि पैसे आपको जो है सौ रुपये से ऊपर ही निकालने हैं और दस हज़ार तक आप निकाल सकते हैं। पैसे भरने के लिए ये जो नीचे दिए गए हैं आप इस पर क्लिक करोगे तो पैसे इसके अंदर ऐड हो जाते हैं, या फिर आप जो है इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर जो है पैसे भर सकते हैं। जैसे कि मुझे जो है दो हज़ार रुपये निकालने हैं तो मैं यहाँ पर दो हज़ार टाइप कर दूँगा। टाइप करने के बाद इस तरीके से पूरी सेटिंग कर लेनी है। पहले तो आपको बैंक का नाम सेलेक्ट कर लेना है, इसके बाद आधार कार्ड नंबर डाल देना है, इसके बाद यहाँ पर पैसे डाल देने हैं। इसके बाद आपको जो है नीचे एक नेक्स्ट का ऑप्शन दिखाई देगा, आपको नेक्स्ट ऑप्शन पर क्लिक करना है। इसके बाद इस तरीके से कंफर्मेशन डिटेल करने के लिए पूछेगा तो आपको यहाँ पर फिर से जो है मिला लेना है कि आप कितने पैसे निकाल रहे हैं। आधार कार्ड नंबर भी दिखाई देगा, साथ में बैंक का नाम भी दिखाई देगा। अब ये सारी चीज़ें अगर सही है तो दोबारा से आपको जो है नेक्स्ट बटन पर क्लिक करना है। नेक्स्ट बटन पर जैसे ही आप क्लिक करोगे अब जो है आपको ऑथेंटिकेट कराना होगा, यानी अपना अंगूठा जो है इस फिंगरप्रिंट डिवाइस पर रख करके लगाना होगा। अगर आप ग्राहक के पैसे निकाल रहे हैं तो ग्राहक का जो है अंगूठा इसके अंदर लगाना होगा। फिंगरप्रिंट को स्कैन करवाने के लिए आपको जो ये जो ऑप्शन दिखाई दे रहा है इस पर क्लिक करेंगे इस तरीके से। इसके बाद जो है यहाँ पर आधार ऑथेंटिकेट का ऑप्शन मिल रहा है, इसको चेक करेंगे। नीचे की साइड में स्क्रॉल करेंगे, यहाँ पर जो है आपको क्लिक करना है इस वाले ऑप्शन पर। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो देखोगे यहाँ पर इस तरीके से ऑप्शन दिखाई देगा, यानी इस तरीके से हाथ दिखाई देंगे और यहाँ पर आपका इसमें जो है मंत्रा डिवाइस में जो है लाइट जलना स्टार्ट हो जाएगी। यहाँ पर आपको जो है ग्राहक का अंगूठा इस तरीके से लगा लेना है। अगर जो है अंगूठा लगाने में देरी होती है तो इस तरीके से जो है इन्फॉर्मेशन में आपको दे देगा कैप्चर टाइम आउट, यानी जो फिंगरप्रिंट लगाने का जो समय था वो टाइम आउट हो गया है। फिर से जो है आपको ओके करना है और यहाँ पर जो है फिर से इस पर क्लिक करना है। अब जो है आप फिर से इस पर क्लिक करके अंगूठा लगा दीजिए कुछ इस तरीके से।
अंगूठा लग जाने के बाद यहाँ पर जो है आ जाएगा। अब आपको जो है यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई देगा नेक्स्ट का, तो आपको जो है नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। इसके बाद ये जो है प्रोसेसिंग चलती है, तब तक जो है आपको थोड़ा देर वेट करना है। ये प्रोसेसिंग में आपको बैक नहीं करना है, इतना आपको ध्यान देना है। तो यहाँ पर प्रोसेसिंग हो चुकी है और हमारा पैसा भी निकल चुका है। यहाँ पर आप ऊपर की साइड में देख सकते हो मैंने दो हज़ार रुपये निकाले हैं जो कि आपको दिखाई दे रहा है। साथ में नीचे आपको बैलेंस भी दिखाई देगा जो कि मैंने हाइड किया हुआ है। इस तरीके से आप किसी भी ग्राहक का पैसा निकाल सकते हैं। आपने ये जो ग्राहक के पैसे निकाले हैं यहाँ पर क्लिक करके इस रिसिप्ट को आप डाउनलोड भी कर सकते हो, साथ में ग्राहक को प्रिंट करके दे भी सकते हो। इसी में आपको थोड़ा सा नीचे आना है, यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई देगा फिनिश का, आप इस पर क्लिक कर दीजिए। वो जो ट्रांजेक्शन हमने किया है वो पूरी तरीके से फिनिश हो चुका है। आपने पैसे निकाले हैं, इसको देखने के लिए यहाँ पर आपको ऑप्शन दिखाई देगा बैलेंस का, आप इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर पैसे दिखाई देंगे। अभी देख सकते हो बैलेंस में दो हज़ार तीस रुपये दिख रहे हैं। इसी तरीके से आपके पास जितने भी Aadhar card se paise nikale वाले आते हैं, बार-बार आपको ए पी एस पर क्लिक करना है। ए पी एस पर क्लिक करने के बाद आधार विड्रॉल पर क्लिक करना है। ये जो कैश विड्रॉल लिखा है इस पर क्लिक करके Aadhar card नंबर डाल करके पैसे डाल करके ग्राहक के पैसे निकाल सकते हैं। अब मैं आपको बताता हूं कि आपको फिनो मित्रा की आईडी और पासवर्ड कैसे मिलेगा। आप जहां पर भी रहते हैं वहां पर जो है फिनो मित्रा का डिस्ट्रीब्यूटर होता है, आप जो है उनसे संपर्क कर लीजिए, वो आपको आईडी और पासवर्ड दे देंगे। अगर आप प्ले स्टोर से डाउनलोड करके फिनो मित्रा एप्लीकेशन को रजिस्ट्रेशन करते हो तो भी जो है आपको डिस्ट्रीब्यूटर को कॉल लगाना पड़ता है, वही जो है आपकी आईडी और पासवर्ड को एक्टिवेट करते हैं। तो अगर आपको फिनो मित्रा की आईडी और पासवर्ड चाहिए तो जहां पर भी आप रहते हैं उसके लोकल एरिया में आप पता करिए कि फिनो मित्रा का डिस्ट्रीब्यूटर कौन है और पता चलने के बाद आप जो है उनसे संपर्क करिए, उनसे अपना आईडी और पासवर्ड बनवाइए। इसके बाद आप इस तरीके से लॉगिन करके पैसे निकाल सकते हैं। आप में से काफ़ी सारे लोग ये भी सोच रहे हैं कि ग्राहक के पैसे हमने तो इस आईडी के अंदर निकाले हैं, ये हमको कैसे मिलेंगे और साथ में जो है हम ग्राहक को पैसे कहाँ से देते हैं। तो मैं आपको बता दूं, जितने भी सीएससी सेंटर पर Aadhar card se paise nikale जाते हैं या फिर जितने भी एपीएस सेंटर हैं जहां पर आधार की सर्विसेज दी जाती हैं, वो लोग सबसे पहले तो बैंक से अपना पैसा निकाल करके अपने पास रखते हैं। इसके बाद उनके पास जो भी ग्राहक जाता है वो उनका पैसा निकाल करके इस तरीके से अपनी आईडी में यहाँ पर रख लेते हैं और इसके बाद वो लोग अपना पैसा जो निकाल करके लाए हैं वो पैसा ग्राहक को देते हैं। इस तरीके से उनका ट्रांजैक्शन चलता है और बाद में जब यहाँ पर ये पैसे ज़्यादा हो जाते हैं या फिर इतने ही पैसे वो अपने बैंक में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। तो इस तरीके से मैंने आपको पूरी कंप्लीट जानकारी दी है कि आप Aadhar card se paise kaise nikal सकते हैं, किन-किन चीज़ों की ज़रूरत होती है, आईडी पासवर्ड कैसे आपको मिलेगा। साथ में मैंने आपको ये भी बताया है कि कौन-कौन सी एप्लीकेशन को डाउनलोड करना होता है। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो आप इस वीडियो को ज़रूर लाइक करिए और अपने दोस्तों के साथ भी इस वीडियो को ज़रूर शेयर कर दीजिएगा ताकि उनका भी फ़ायदा हो सके। और चैनल पर अगर पहली बार हो, अभी तक चैनल को SUBSCRIBE नहीं किए हो तो चैनल को SUBSCRIBE भी कर लीजिएगा। मिलेंगे फिर एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।